गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स तो हम पढ़ रहे थे कंटिनेंट्स के बारे में। तो हमने पिछले वाले लेक्चर में एशिया, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को डिस्कस किया था। तो आज हम अंटार्कटिका से स्टार्ट करेंगे। देखिए, Antarctica is the fifth largest continent. It is the world driest and coldest region as it is covered with the snow all the year. और जो अंटार्कटिका जो है वो वर्ल्ड में वर्ल्ड के सबसे फिफ्थ लार्जेस्ट कंटिनेंट है और ये पूरे वर्ल्ड में से सबसे ड्राइस्ट और कोल्डेस्ट रीजन है, जो कि यहाँ पे हर साल क्या रहते हैं, स्नो से कवर्ड रहते हैं। ये वाल ये अंटार्कटिका अंटार्कटिका में जो है वो हर साल स्नो स्नो रहते हैं वहाँ पे और इसको हम वाइट कंटिनेंट भी कहते हैं अंटार्कटिका को। और it lies around the South Pole and extended to the Arctic Circle. और जो अंटार्कटिका जो है वो नॉर्थ पोल से लेकर आर्टिक सर्कल तक है। और it is surrounded by the Pacific Ocean, Atlantic Ocean और इंडियन ओशन। और जो अंटार्कटिका के इर्द गिर्द जो है वो अलग अलग ओशन है, जैसे कि पैसिफिक ओशन है, अटलांटिक ओशन है और इंडियन ओशन है। Antarctica was a first discovered in 1820। जो अंटार्कटिका जो है वो फर्स्टली डिस्कवर्ड किया था 1820 में। और this continent is a inhabited, और इस जगह इस कंटिनेंट में कोई मतलब हैबिटेट जगह नहीं है, यहाँ पे कोई नहीं रहते हैं, excepted for the few research centre. यहाँ पे कुछ फ्यू रिसर्च सेंटर के अलावा कोई हैबिटेट जगह नहीं है। ऑल this centre, ये सारे सेंटर जो है to study were set up after the Antarctic Treaty which was signed in the 1955। जो अंटार्कटिक ट्रीटी जो है वो साइन हुआ था 1959, 1959 के बाद, तो उसके बाद ही ये रिसर्च सेंटर जो है वो अंटार्कटिका में जो अंटार्कटिक में सेटअप हुआ था। Dakshin, Gangotri, Maitri and Bharati are a name of the Indian research centre in the Antarctic. जो रिसर्च सेंटर है अंटार्कटिक में, जैसे कि दक्षिण है, गंगोत्री है, मैत्री है और बाराती जो है, ये कुछ रिसर्च सेंटर है जो कि कहाँ पे है, अंटार्कटिका में। फिर आता है इसके बाद यूरोप। यूरोप जो है one of the six largest continent है और इसका लेटीट्यूड जो है वो एक्सटेंड किया है between the thirty thirty six degree north and seventy two degree north, और लॉन्गिट्यूड जो है वो extended between the ten degree west and sixty degree west है।
Most of the continent lies in the north hemisphere. ज़्यादातर कंटिनेंट जो है वो नॉर्थ हेमिस्फेयर में है। It is surrounded by the Arctic Circle in the north. इसके मतलब सराउंडिंग जो आर्टिक सर्कल है नॉर्थ में और अटलांटिक ओशन से, सॉरी आर्टिक ओशन है नॉर्थ में, जो अटलांटिक ओशन है वेस्ट में, और जो साउदर्न साइड में मेरिडियन सी है। In the east boundary by the Ural mountain से, और it is south east lies the Caspian Sea. The southern part of the Europe is a mountainous region. जो साउदर्न पार्ट यूरोप की जो साउदर्न पार्ट में ज़्यादातर क्या है, माउंटेनियस रीजन है। Alps mountains run from the France to Italy. जो एल्प्स माउंटेन जो है वो कहाँ तक है, फ्रांस से लेकर इटली तक। और जो highest peak is a Mount Elbrus. जो माउंट एल्ब्रस जो है वो कहाँ पे है, यूरोप में है। तो ये माउंट एवरेस्ट जो है वो सबसे हाईएस्ट पीक है। The continent is a watered by the several rivers. जो इस कंटिनेंट में जो वाटर्स आते हैं बहुत सारे अलग अलग रिवर्स से। Volga Volga being the longest, जो वोल्गा बीइंग जो है वो सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है। फिर इसके बाद आता है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो है one of the smallest continent in the world. Australia जो है वो वर्ल्ड के सबसे स्मॉलेस्ट कंटिनेंट है और its latitude extended between the 10 degree south and 44 degree south है और लॉन्गिट्यूड जो है वो एक्सटेंड किया गया है बिटवीन the 112 degree east से लेकर 51, 154 degree east. Along with the uh, New Zealand and other nearby island, it is called the Australis. जो न्यूजीलैंड से लेकर बाकी जो उसके इर्द गिर्द जो आइलैंड है उन सबको क्या कहते हैं, एस्ट्रेलिस कहते हैं। It is surrounded by the ocean on all side. जो ऑस्ट्रेलिया के इर्द गिर्द क्या है, बहुत सारे ओशियंस हैं। Hence it is the island continent और ये एक मतलब आइलैंड कंटिनेंट है। The Timor Timor and the Arafura Sea lies to the north and Coral Sea to the north east. जो टिमोर एंड अरफुरा सी जो है वो नॉर्थ में है ऑस्ट्रेलिया के, और कोरोला सी जो Coral Sea sorry Coral Sea to the north east में है और इंडियन ओशन जो है वो वेस्ट में है एंड जो पैसिफिक ओशन जो है वो ईस्ट में है। The major part of the central and west central region of the Australia is a plateau. जो major part of the central west central region में, जो ऑस्ट्रेलिया के वेस्ट सेंट्रल रीजन में ज़्यादातर क्या है, प्लेटो है, प्लेटो है। तो the Great Dividing Range is found towards the east. The highest point of the Australia is a Mount Kosciuszko Australia has a unique variety of wild life जो ऑस्ट्रेलिया में जो है वो अलग वैरायटी ऑफ वाइल्ड लाइफ है। This include the emus, kangaroos and coral bear जो है वो कहाँ पे पाए जाते हैं? ऑस्ट्रेलिया में। A very interesting feature of the of the continent is a Great Barrier Reef. जो आ, सबसे इंटरेस्टिंग फीचर जो है इस कंटिनेंट का क्या है, यहाँ पे ग्रेट बैरियर रीफ है। It is a world largest coral reef system and lies along to the north east coast coast of Australia. और जो great barrier great barrier reef जो है वो ज़्यादातर कहाँ पे लाइज करते हैं? North east coast of Australia में। और it is one of the seven natural wonder of the world. और ऑस्ट्रेलिया जो है one of the seven largest wonder of the world है। तो आज का टॉपिक हमारा यही तक था। अल्लाह हाफिज़।